पूत के जैसा कलर हो जाएगा एकदम सफेद आपका कलर हो जाएगा इसके तो मैं गरेंटी आपको देती हूँ कितना बढ़िया रिजल्ट आया है यार फेस्टिवल सीजन में चेहरे के उपर दाग धपे हों स्किन बहुत ज़रा डल लगे तो मज़ा नहीं आता है फेस्टिवल को इंजॉय करने का दावे के साथ कहती हूँ आज की ये जो सिंपल घरेलू एक उपाय है जो नुसका है मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसको आप घर में किचन में काम करते करते भी कर सकते हैं सुभा शाम कभी भी कर सकते हैं सुने से जस्ट पहले अगर आप इसको कर लेते हैं तो आपके स्किन के उपर आपको next day morning में बहुत ज़ादा glow मिलेगा मैं तो यह कहते हूँ जिस दिन आपके घर में कोई party या function हो आपको एक रात पहले इस उपाय को करना चाहिए चेहरे के सारे दाग धब्बे हट जाते हैं स्किन के उपर wrinkles, fine lines आपकी बहुत हद तक कम हो जाती है स्किन बहुत जारा tight लगती है स्किन अगर आपकी बहुत जारा unequal हो गई है यानि की face का color अलग लग लग रहा है गर्दन आपकी अलग color की दिखती है तो आपको इसको regular यानि की रोजाना करना चाहिए पालर जाके महंगे महंगे जो आप facials करा के आते हैं उसका result आपको मात्र दो से तीन दिन रहता होगा लेकिन यह जो remedy में आपके साथ शेयर करी हूं इसको आप बिना पैसा खर्च किये रोज अपने घर पर कर सकते हैं और रोजाना आप अपने color को fair कर सकते हैं स्किन की जितने भी problem है चाहिए tanning है sun tanning है dark spots है wrinkles जुरिया जितनी भी है सारी की सारी आप इससे हटा सकते हैं स्किन के उपर अगर आप permanent result पाना चाहते हैं तो इस remedy को आप रोज भी कर सकते हैं बिना पैसा खर्च किये तो एक बार मेरे कहने से मेरी guarantee से आप इसको करके देखिए क्योंकि मैं रोजाना अपने इस remedy को करती हो और मैंने करना क्या है चलिए start करते हैं आज के इस वीडियो को और जहां पर मैं आपको इनुसका बता रही हूं उसके साथ ही मैं आपको एक चीज और last में जो चीज बत पफिनस बहुत जाबा है सूजी सूजी आखे लगते हैं हमेशा ऐसा लगता है कि रेड हो गई है आके तो आपको उसको भी जरूर करना है तो चलिए start करते हैं आज की इस remedy को जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं इसको आप घर पर अभी भी बैठे-बैठे कर सकते हैं मेर रेखा सिंग लाइफ लेके आगई है फिर से आपकी भेहन आपके लिए बहुत ही मज़ेदा रेमेडी जो आपको घर में रखे हुए सामान के साथ ही बनानी है कुछ अगडम शगडम नहीं डलने माला है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम ले लेंगे जी चहरे के उपर जो भी आएगा आपने उसको बताना भी जरूर है और बिना उबला हुवा दूद जो होता है उसको कच्चा दूद बोलते हैं बहुत लोग सूचते हैं कच्चा दूद या नहीं कि घर में फ्रिज में रखा है नहीं जो बॉयल नहीं किया जाता है दूद आप उसको पैकेट वाले दूद को आप लेके आए चाहे गाएं भैस जो भी आप दूद यूज करते अब अहीं लेके आएंगे बॉयल करने से पहले आपने अपने लिए थोड़ा सजे से देखे चार से पांच चमच यह मैंने निकाल लिया है इतना ही आपको निकालना है कच प्रकाभ में ले ले लेनी हैं और फोला आपने करके पहले टप टाप करें अच्छे से अपने चहरे की उपर इसको आपने ना मसाज करनी है अभी न सब्सक्राइब सबहुंось नहीं होगे। इसकी तो मैं guarantee आपको देती हो, क्योंकि दूद हमारे color को fair करता है, चेहरे की जितनी गंदगी, धूल, मिट्टी होती है, उन सब को हटाता है, और हमारे skin को ठीक करने में पोखाथ help करता है, आपका चेहरा, आपकी skin अगर बहुत रूखी, सूखी हो गई है, तो दूद आपके skin की problem को भी ठीक करता है, तो मेरे कहने से एक बार इस remedy को करिएगा जरूर, और यह जो दूद है ना, इसको आप चलते फिरते अपने चेहरे के उपर लगा सकते हैं, मेरी मारी है, रात को सोने से पहले आप करिए इस remedy को, next day morning में आपको बखुत बढ़िया result की, यह हमारे पा आटा आटा आपके कलर को फेर करता है, आपके दाग धबो को हटाता है, इसके साथ लेकिन हमें क्योंकि अपनी skin की aging के उपर भी काम करना है, तो मैं इसमें डाल रहे हूँ, चुटकी भर फिटकरी को आपको कैसे बनाना है, यह मैंने आपको बताया हुआ आप एक बार जाक है, फिटकरी आपके skin को टाइट करेगी, रिंकल को अटाएगी, लेकिन इसके साथ ही फिटकरी आपके चेहरे के दाग धबो को अटाती है, और रंग को बहुत जादा फेर करती है, तो यह देखिए इस तरीके से हम इसको बना लेंगे, और अब हम इसको डिरेक्ट अपने पर इसी दूद के उपर ही लगाएंगे, लेकिन एक चीज़ का धियान रखिएगा, यह पैक लगाने के बाद में आपने जादा से जादा 5-7 मिनिट ही इसको रखना है, ऐसा नहीं है कि आपने इसको completely सुखाना है, सुखाना नहीं है क्योंकि इसमें हमने फिटकरी डाली है और इस पैक को हमें सुखाने की जूरत नहीं है, यह हमारे चेहरे के दाग धबों के उपर काम करने वाला है, तो आप क्योंकि इसमें फिटकरी डाले हुए हैं, तो वो आपके रिंकल्स के उपर अपने आपी काम करें, तो आपने करना क्या है, अपने चेहरे के उपर अपन करती है दूद्ध और क्योंकि हमने इसमें फिटकरी डाली है जो कि हमारे कलर को फेर करती है हमने इसमें आटा डाला है जो हमारे इसका result कैसा आया है, यह दिखिए, कितना बड़िया result आया है यार, पालर जाके एक एक घंटा जो लाइन में लगके आप लोग अपना पैसा भी खर्च करते हैं, ठीक है, पालर के उसका भी मज़ा है, लेकिन जो घर की remedies आप रोच कर सकते हैं, उसका मज़ा तो कुछ और ही है, क्या result आया है, बहुत बड़ी है result आया है, मैं वाश करके आती हू जो last में हमने cream अपने चाहरे के उपर लगानी है, तो ये जो cream है, ये मैंने आपको 3-4 दिन पहले जो मैंने आपके साथ में remedy share किया था, वहाँ पर मैंने आपको दिखाए था कि केसर वाली जो मैं cream आपके साथ share कर यूँ, उसी को मैंने जो दूसरा मैंने एक serum बना के रखा आपके चहरे को सोफ्ट मॉलायम बना कि रखती और आपको भी अपने चहरे को हमेशा हमेशा चतना इन गसा और एब होदी है उतने ही हो जाते हैं तो इस बता रही हूं के अधर आग पास इसको अच्छे मेसाज अपनी हापों बढ़या से मसाज करेंगे ताक फेस के ऊपर वी लगा सकते हैं यसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि इस किन को आपने मौस्चाराइज हमेशा करके रखना है जितना ज्यादा मौस्चाराइज इसकिन उतनी ज्यादा आपकी खिली-खिली ब्राइट'न अप शाइन करी है, चमकदार एकदम स्किन लग रही है, यह देखे, सेम रिजल्ट में जैसा रिजल्ट मेरी स्किन के उपर मिला है, तो आपने करना क्या है, कॉमेंट करके मुझे बताना जरूर है कि आपके उपर इस रेमेडी ने क्या कमाल क्या धामाल मचाया, कहां से मेरे वीड कर दिया है, इस रेमेडी को देखते दिखते ही तो, मिलते हैं नेक्स रेमेडी के साथ में, इसी तरह से इंज्वाय करिए अपने फेस्टिवल को और इसी तरह से चमकते दमकते रहे, बाबाई, टेक केर, से यो